दोस्तों, आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं, आपके पास LG का न्यू मॉडल टीवी है। यहाँ पे अगर आप एप्लीकेशन को डाउनलोड करने जाते हैं, जिसमें आपको खोजा जाता है कि LG account को पहले लॉगिन कर ले। आज की इस वीडियो में LG account को क्रिएट करेंगे एंड लॉगिन करेंगे अपने LG के टीवी में, जिससे कि आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए, जो भी एप्लीकेशन डाउनलोड करना चाहते हैं ईजिली डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहले टीवी को ऑन कर लेना है, उसके बाद साइड में कॉर्नर में आप देखेंगे तो यहाँ पे अकाउंट का ऑप्शन आता है, उस पर भी क्लिक करके यहाँ से आप डायरेक्टली अकाउंट वाले ऑप्शन पे जा सकते हैं, या फिर आप ऐप जब डाउनलोड करने जाएंगे वहाँ पे भी आपको लॉगिन करने का ऑप्शन मिल जाएगा। जैसे ही यस पे क्लिक करेंगे यहाँ पे तीन ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, sign in with the mobile LG ThinQ app and sign in with mobile web, third option sign in on TV. First वाला ऑप्शन अगर LG के ThinQ application से करना चाहते हैं उससे भी कर सकते हैं, या फिर आपको वेब द्वारा करना चाहते हैं, अपने फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र पे जाके करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं, या फिर आपने क्रिएट कर रखा है पहले से अकाउंट तो साइन इन ऑन टीवी भी कर सकते हैं। तो मैं सेकंड वाला ऑप्शन को चूज़ करता हूँ, अपने फ़ोन से ही इसे क्रिएट करूँगा एंड यहाँ पे लॉग इन करके दिखाऊंगा। सेकेंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको इस तरह का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा, जिसमें क्यूआर कोड का ऑप्शन आता है एंड यहाँ पे टीवी कोड देखने को मिल जाएगा। तो सिंपली फ़ोन को ओपन करना है एंड यहाँ से फ़ोन में गूगल लेंस को ओपन करना है और इस क्यूआर कोड को स्कैन कर लेना है। स्कैन करने के बाद आपको डायरेक्टली LG के वेबसाइट पे ले जाएगा, जहां से आप अकाउंट को क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको टीवी में जो कोड शो हो रहा है वही कोड को एंटर कर देना है एंड नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। बहुत सारा ऑप्शन मिलता है क्रिएट करने का। क्रिएट अकाउंट पे भी जा सकते हैं या गूगल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लीजिए। तो सिंपली गूगल वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको मेल आईडी सेलेक्ट करना है, जो भी आपके फ़ोन में मेल आईडी लॉगिन है उसी मेल आईडी से आप अकाउंट को क्रिएट कर सकते हैं। उसके बाद इस तरह का इंटरफेस आएगा, जिसमें जितने भी टर्म एंड कंडीशन है उसे टिक करके ओके पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे इस तरह का इंटरफेस ओपन होके आ जाएगा, जिसमें आपको एक पासवर्ड क्रिएट करना है, न्यू पासवर्ड। लॉगिन करते टाइम ये पासवर्ड रिक्वायर्ड होगा। ऊपर में मेल आईडी आपका शो हो जाता है एंड नीचे में दो बार पासवर्ड को एंटर करके ओके कर देना है। यहाँ पे ऑप्शन इस तरह का देखने को मिल जाएगा, साइन इन मतलब कि आपका टीवी जो है वो वो लॉगिन हो चुका है अपने LG के अकाउंट से। यहाँ पे इस तरह का पॉपअप भी आएगा LG के टीवी में। तो आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा, जिसमें आप अपने नेम को कस्टमाइज कर सकते हैं, आप किस नाम से अपने आईडी को रखना चाहते हैं वो यहाँ पे आप डाल के ओके पे क्लिक कर देना है। तो फाइनली यहाँ से आपका जो LG का अकाउंट है वो आपके टीवी में लॉगिन हो चुका है एंड यहाँ से एप्लीकेशन वगैरह भी डायरेक्टली इंस्टॉल हो जाएगा जो आपने पहले से इंस्टॉल पे लगाया था। यहाँ पे अपने हिसाब से मल्टीपल अकाउंट को लॉगिन करना चाहते हैं तो वो भी पॉसिबल है। सिंपली कॉर्नर में जाएंगे, अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे एंड प्लस वाले पे क्लिक करके सेम प्रोसीजर करके आप नया अकाउंट को भी बना सकते हैं। ये ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं। अगर घर में दो तीन पर्सन हैं जो अलग अलग अकाउंट को यूज़ करना चाहते हैं तो वो भी यहाँ पे पॉसिबल है।
तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा किस तरह से LG account को क्रिएट करके अपने LG के टीवी में लॉगिन कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मैं मिलता हूं इसके अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।